नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज आपके लिए लेकर आ चुके हैं rajasthan board कक्षा ग्यारहवीं के लिए जो आपका जीव विज्ञान का पेपर होने वाला है बायोलॉजी का, तो उसके लिए आपका हाफ ईयरली का एक ऐसा पेपर लेकर आए हैं जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट है। अगर आपको भी कक्षा ग्यारहवीं के आपकी जो जीव विज्ञान के पेपर में अच्छे नंबर लाने हैं तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस यानी कि एमसीक्यू क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं कि वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई कौन सी है, what is the smallest unit of classification आपको बतानी है। विषम बीजाणुता किसमें पाई जाती है वो आपको बताना है। सारे क्वेश्चंस एक एक नंबर के पूछे गए हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको जो नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है वो दे रखा है कि आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी, फिल इन the blanks करनी है, जैसे यहाँ पर पार्श्व मूल की उत्पत्ति किससे होती है, ये सारे यहाँ से अलग अलग प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं जिनको आपको आंसर करना होता है। उसके बाद में यहाँ पर जो है आपको राइबोसोम की जो है खोज डी दुबे ने की थी वो यहाँ पर आपको बतानी है, ठीक है ना। जो यहाँ पर जो है करेक्ट्स वगैरह आपको यहाँ पर वो बताने होते हैं। उसके बाद में दोस्तों किस प्रकार से प्रश्न होने वाला है, ये होने वाला है अपने आई सी जेड एन का जो पूरा नाम लिखना है, ठीक है ना। मेंढक में कितनी जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं पाई जाती है, ये सारे एक एक नंबर के प्रश्न होने वाले हैं। दो एकल झिल्ली युक्त जो है कोशिकाओं के आपको नाम यहाँ पर लिखने हैं। उसके बाद में ऊतक को आपको परिभाषित करना है, ऊतक किसे कहते हैं, जो टिश्यू होता है उसके बारे में बताना है। उसके बाद में मेंढक में श्वसन कितनी विधियों से होता है आपको बताना है, ठीक है ना। By how many methods of a frog respire and जो इसके नेम आपको लिखने हैं, ठीक है ना। Write any four differences between red and green, जो यहाँ पर जो है एल्गाइज होती है उसके बारे में बताना आपको, जो यहाँ पर जो हरे शैवाल होते हैं ना उसके बारे में आपको बताना है। स्तनधारियों की चार विशेषताएं लिखनी है। माइटोकॉन्ड्रिया का जो चित्र दोस्तों इंपॉर्टेंट चित्र है, ठीक है ना, किसी कोशिका का पावर हाउस यानी शक्तिगृह भी कहा जाता है। उसके बाद वायरस और वायरोइड में अंतर लिखना है। मानव श्वसन तंत्र का आपको नामांकित चित्र बताना है। उसके बाद यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 28 का आपके सामने पूछा गया है, जो कि एक एसे टाइप का क्वेश्चन होने वाला है, निबंधात्मक प्रश्न होने वाला है और 5 नंबर का सवाल होने वाला है। ऑक्सी श्वसन व अनऑक्सी श्वसन में अंतर लिखने हैं, ठीक है ना। यहाँ पर जो ग्लाइकोलाइसिस जो है उसको आपको समझाना है। ये अथवा में पूछा गया है, दोनों में से एक करना, जिसमें आपको कैप्स जो चक्र है उसको आपको आरेख सहित आपको समझाना है। फिर यहाँ से क्वेश्चन नंबर 29 जो कि स्क्रीन पर दे रखा है, ये आपको अलग से पूछा गया है दोस्तों, ठीक है, जिसमें आपको समसूत्री विभाजन से संबंधित प्रश्न पूछा गया है और ये आपको सामने पूछा गया है। इसमें अर्धसूत्री विभाजन पूछा गया है, इसमें समसूत्री विभाजन, दोनों में से एक क्वेश्चन करना रहेगा।
दोस्तों अगर आपको rajasthan board के अर्धवार्षिक परीक्षा के पेपर डाउनलोड करने हैं तो सिंपली आपको गूगल पर सर्च करना है स्टडी मंदिर। दोस्तों आपको गूगल पर लिखना है स्टडी मंदिर डॉट कॉम। यहाँ पर आपको लिखने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखिएगा R B S C half yearly paper यहाँ पर देख सकते हैं आपको टेंथ के, नाइन्थ के, इलेवेंथ के, ट्वेल्थ के सभी क्लासों के पेपर यहाँ से मिल जाएंगे। तो गूगल पर सर्च करें स्टडी मंदिर, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो दोस्तों उसके बाद में क्वेश्चन नंबर थर्टी है, यानी तीसवा क्वेश्चन नंबर आपको पूछा गया है, जो कि फोटो फॉस्फोरिलेशन यानी कि फोटो फॉस्फोरिलेशन से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया है। इसमें आपको जो अचक्रीय फोटो फॉस्फोरिलेशन है उसको आपको समझाना है। और ये अथवा वाला सवाल पूछा गया है जिसमें आपको प्रकाश शोषण को नष्टकारी अभिक्रिया क्यों कहते हैं ये आपको बताना है। और सी थ्री और सी फोर जो पथ है, जो पाथवे है, उसमें आपको डिफरेंसेस लिखने हैं। तो इस प्रकार से पूरा पेपर होने वाला है दोस्तों। अब विद्यार्थी कमेंट करके पूछेंगे कि क्या सर ये रियल पेपर है क्या, ये हमारे एग्जाम में आएगा? तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि आपके हर ज़िले का पेपर अलग-अलग बनता है, इसलिए आप ऐसा ना सोचें कि ये पेपर आपके ज़िले में आने वाला है। इनमें से कुछ प्रश्न जो है एग्जाम में आ सकते हैं, लेकिन इसकी कोई गारंटी नहीं है कि पूरा पेपर जो है सेम टू सेम आपको पूछा जाए। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें। तो फिर मिलेंगे सभी नेक्स्ट वीडियो में, तो जय हिंद।